हेलो एवरीवन, चलिए आज बनाते हैं गाजर का हलवा। तो गाजर का हलवा बनाने के लिए आज हमने एक केजी गाजर को रफली काट लिया है। तो यहाँ पे हम एक केजी के आसपास ना दूध भी लेंगे। आप दूध की मात्रा घटा या बढ़ा भी सकते हो अपने हिसाब से। तो यहाँ पे ना अब इसी दूध में हम अपने कटे हुए गाजर को डाल देंगे। आज हम गाजर बिल्कुल भी नहीं घिसे हैं, बल्कि इसे रफली काट लिए हैं इस तरह से, क्योंकि इस इस तरह से काटने से ना बहुत आसानी से गाजर का हलवा जल्दी बन जाता है और घिसने में तो हमारा काफ़ी टाइम चला जाता है। तो इसलिए आप इस तरह से भी काट के एकदम स्वादिष्ट गाजर का हलवा बना सकते हो। तो हमारे पास थोड़ी सी ना दूध की मलाई बची हुई थी, तो हमने ऊपर से वो भी थोड़ा सा डाल दिया। तो इस तरह से अब इसमें तीन से चार सीटी आने तक हम इसे पका लेंगे। तो अब हमारी तीन से चार सीटी आने के बाद हम अब चेक कर लेते हैं ये अच्छे से पकी है कि नहीं। तो इस तरह से हम ना उंगली से दबा के चेक कर लेंगे। तो देखिए हमारी गाजर अच्छे से पक चुकी है। तो अब हम यहीं पे ना गैस को मीडियम आंच पे करके ना इसे इस तरह से दबा दबा के ना चलाएँगे। अगर आपके पास ब्लेंडर हो ना तो आप ब्लेंडर की मदद से ना इसे अच्छे से ब्लेंड कर लें, गाजर बहुत अच्छे से ब्लेंड हो जाएगा। तो हमने ना यहाँ से चम्मच से ही दबा दबा के इसे अच्छे से ब्लेंड कर लिया है इस तरह से। ये ना बहुत जल्दी ही ब्लेंड हो जाती है इस तरह से दबा दबा के करने से। तो देखिए अब हमारी ना गाजर बहुत अच्छे से ब्लेंड हो चुकी थी। आप देख सकते हैं कितने अच्छे से ये ब्लेंड हो चुकी थी। तो देखिए बिल्कुल भी नहीं लग रही है कि ये हमने रफली काटा हुआ गाजर का हलवा बना रहे हैं। तो इस तरह से हो जाने के बाद हम ना यहीं पे अब चीनी भी डाल देंगे। और हम तब तक इसे चलाएंगे जब तक कि इसका दूध अच्छे से नहीं सूख जाता। तो अब ना देखिए गाजर का कलर बिल्कुल चेंज हो रहा है। तो अब हमें यहीं पे ना घी डाल देना है। अगर आपको घी पसंद ना हो या आप घी नहीं खाते तो बिल्कुल भी ना डालें। ये हलवा बिना घी के भी बहुत ही अच्छी लगती है खाने में। देखिए यहाँ पे घी बहुत अच्छे से इसमें मेल्ट हो चुकी थी। अब ना हमने यहाँ पे कुछ ड्राई फ्रूट्स काट के रखे हैं। हमारे पास ज़्यादा ड्राई फ्रूट्स नहीं थे, सिर्फ काजू और किशमिश थे। आपके पास जो भी ड्राई फ्रूट्स हो आप वो हलवे में डाल सकते हैं। इस तरह से डाल के ना इसे अच्छे से मिला ले। यहीं पे हमने दो तीन इलायची को अच्छे से कूट के रखा है, इसे हमने हलवे में डाल के मिला लिया है। आप इलायची पाउडर का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिला लिया है। अब देखिए इसका कलर पूरी तरह से चेंज हो चुका है और इसका दूध भी पूरा अच्छे से सूख गया है। अब हम यहीं पे गैस ऑफ करेंगे।
तो देखिए हलवा बहुत ही अच्छा बना है। चलिए अब हम आपको इसको दिखाते हैं। तो देखिए कितना अच्छा कलर आया है हलवा का। अगर आपको हमारी रेसिपी अच्छी लगे तो लाइक करें, सब्सक्राइब करें। Thank you.